परी जेसिका की कहानी। बहुत समय पहले रोम के एक राज्य अरेनबर्ग में जेसिका नाम की एक परी राजकुमारी रहती थी। वो आधी मानव और आधी परी थी, क्योंकि उसके पिता मनुष्य थे और उसकी माता एक परी लोक की रूपवान परी थी। उसके माता पिता ने प्रेम विवाह किया था। जेसिका गोरी चिट्टी और अत्यंत रूपवान थी। उसके बाल सुनहरे, घने, सुंदर और लंबे थे। वो बहुत ही सुंदर गीत भी गाती थी। उसे अपने असीम सौंदर्य का घमंड हो गया था। एक दिन एक एल्फ राज्य का एक राजा उसके राज्य में आया। उसका कद छोटा और कान बड़े एवं नुकीले थे। उसका चेहरा भद्दा लगता था। अरेनबर्ग के राजा ने उनका बड़ी गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। दोपहर के भोजन के पश्चात राजा ने अपनी बेटी जेसिका का परिचय उनसे करवाया। जेसिका ने उनसे हाथ तो मिलाया, लेकिन उसकी नजरों में वो प्रेम भाव और सम्मान नजर नहीं आया। उसने उनका चेहरा देखकर मुंह भी बिचकाया था। एल्फ के राजा ने जेसिका की भावना को तुरंत भांप लिया और स्वयं को अपमानित भी महसूस किया। उन्हें बहुत क्रोध आ गया। उन्होंने गुस्से में आकर जेसिका को श्राप दे दिया।
जेसिका, तुम्हें अपने सौंदर्य पर बड़ा घमंड है। मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि तुम्हारा सौंदर्य समाप्त हो जाए।
अचानक से मिले हुए श्राप से जेसिका और उसके पिता सभी लोग अचंभित हो गए। जेसिका के चेहरे का रंग बदल गया और उसकी सुंदरता समाप्त हो गई। नहीं नहीं, हे राजन, मुझे क्षमा कर दीजिए।
मैं आपसे क्षमा मांगता हूँ, कृपा करके आप अपना श्राप वापस ले लीजिए। मैं अपना श्राप वापस तो नहीं ले सकता, लेकिन इससे मुक्ति पाने की एक राह बता रहा हूँ। जब कोई व्यक्ति इस श्राप को जाने बिना जेसिका से मिलकर इससे प्रेम करेगा, तब जेसिका अपनी पूर्व स्थिति में आ जाएगी।
इतना कहने के बाद एल्फ के राजा वहां से चले गए। जेसिका की आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। उसके पिता भी बहुत चिंतित हो गए थे। उस दिन से जेसिका राजमहल के एक कमरे में अकेले रहने लगी। राज्य के सभी लोगों को इस श्राप के बारे में जानकारी हो गई थी, इसलिए जिसने भी उसे पूर्व स्थिति में लाने का प्रयास किया वो असफल ही रहा। एक दिन जेसिका अकेले बैठी हुई एक गीत की पंक्तियां गुनगुना रही थी। चले आओ चले आओ, कहाँ हो तुम, चले आओ, कहाँ हो हम सफर मेरे, चले आओ।
चले आओ। एक परदेसी राजकुमार अपने घोड़े पर बैठकर उस महल के पास गुजर रहा था। जेसिका के इस मधुर गीत की पंक्तियों को सुनते ही वो उसकी आवाज का कायल हो गया। उसे उस आवाज से प्यार हो गया। वो घोड़े से उतरकर राजमहल के अंदर चला गया। राजा के कर्मचारियों ने उसे उस कक्ष की राह बताई जहां राजकुमारी परी जेसिका रहती थी। राजकुमार ने जेसिका के कमरे का दरवाजा खटखटाया। दरवाजा खुल गया।
हे राजकुमारी, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
अवश्य, आप आ जाइए।
मुझे आपसे प्यार हो गया है, क्या आप मेरा प्रणय निवेदन स्वीकार करेंगी?
हे राजकुमार, आपका प्रणय निवेदन मुझे स्वीकार है। जैसे ही जेसिका ने राजकुमार का प्रणय निवेदन स्वीकार किया, एक चमत्कार हुआ और वो पूर्ववत असीम सुंदरी बन गई। हे राजकुमार, मैं तो कुरूप थी, फिर भी मेरे लिए आपके मन में प्यार की ज्योति कैसे जल गई?
हे राजकुमारी, वास्तविक सौंदर्य तो आंतरिक आत्मा का सौंदर्य है।
जेसिका और राजकुमार दोनों के चेहरे पर एक सुंदर मुस्कान खेलने लगी। जेसिका के पिता ने दोनों का धूमधाम से विवाह कर दिया और सभी लोग खुशी खुशी रहने लगे।